हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका ABCD sab kuch चैनल में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान, लाया हूं न्यू डिजिटल बाथरूम लेकर। बने रहिए पूरा वीडियो में कान और नज़र लगाकर, क्योंकि दिखाने वाला हूं कुछ खास, बताने वाला हूं कुछ बात, क्योंकि ये मेरा फ़र्ज है और आप लोगों का फ़र्ज ये है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा plumbing का आप लोगों के पास नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, बहुत सारा जानकारी मिलता रहेगा आप लोगों को। और अगर आप लोगों को ख़राब लगता है तो ज़रूर डिसलाइक कर सकते हो, और अगर सब्सक्राइब करने का दिल नहीं करता है तो कोई बात नहीं, पहले देख लीजिए, उसके बाद आप खुद डिसाइड करिएगा। तो सबसे इस बाथरूम का ख़ास बात यह है, सबसे पहले मैं बता देता हूँ दोस्तों, इसका जो है इस बाथरूम का मैं कंसील्ड वायरिंग जो है वो मैं आप लोगों के पास प्रेजेंट कर दिया। अगर नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो वीडियो भी जरूर जाकर देख लीजिए। तो यहाँ मैं जो है सबसे पहले आप लोगों को बाथरूम का लोकेशन बताने वाला हूँ। जो देख रहे हो डोर जिस साइड है वो जो है वेस्ट है, मतलब पश्चिम है। ओके, अब जो है विंडो साइड जो है ये है आपका पूर्व ईस्ट, और जो बाथरूम जिस साइड है ये नॉर्थ है, और ये साइड जो है ये आपका साउथ। अब हो गया। अब बताने वाला हूँ आप लोगों को बाथरूम का साइज। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो, इस कोन से लेकर मतलब ईस्ट और वेस्ट जो है वो हमारा 93 inch है, और नॉर्थ एंड साउथ जो है वो 56 inch बाथरूम का टोटल साइज है। ये हो गया बाथरूम का साइज। तो यहाँ मैं सबसे पहले आप लोगों को wash basi में ले जाऊंगा, मतलब ड्राई एरिया में जो जो है वो जानकारी दूंगा, फिर आगे बढ़ूंगा। तो यहाँ पर जो है बेसिन एरिया जो है वो मेरा सिर्फ दो फीट है जो मार्बल लगा है। ओके, दो फीट एरिया में हो गया। और यहाँ पर बाजू में आप देख रहे हो एक इलेक्ट्रिक बोर्ड लगा है, मतलब स्विच वगैरह यहीं से सब कंट्रोल होएगा, लाइटिंग वगैरह। और wash basi के ऊपर ठीक एक मिरर लगा है जो आप खुद का शकल देख सकते हो। बाकी एक लाइटिंग लगने में बाकी रह गया, जो लगने में बाकी रह गया है उसे जाने दीजिए। अब बेसिन के नीचे देख लीजिए एक फर्नीचर हुआ है, फर्नीचर में नीचे कुछ नहीं है, सिर्फ आप बाथरूम का छोटा-छोटा कुछ भी सामान वाश वाश करने के लिए इसके अंदर आप रख सकते हो। ओके, ये हो गया आपका नीचे का जानकारी और एक बोतल ट्रैप लगा है। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ table top Basin का हाइट, मतलब मार्बल जो लगा है ब्लैक कलर का, उसका हाइट टाइल्स लेवल से जो है 750 एम एम है। बाकी बेसिन कितना हाइट में आता है मत देखिए। ओके, उसके बाद जो है मेरा basin diverter होता है उसका हाइट, यानी ये वाला जो है इसका हाइट है वो मेरा 42 inch है टाइल्स लेवल से। अब इसका सेंटर कितना है इस पाउट का, टाइल्स से दीवार से एक फीट है और इधर से एक फीट। क्यों? क्योंकि दो फीट का एरिया है बेसिन का, तो एक फीट सेंटर में मेरा बेसिन का स्पाउट का पॉइंट रह गया। ओके, अब मैं इसका थोड़ा पानी चालू करके दिखा देता हूँ।
तो अब आते हैं हम toilet area में, मतलब ये टॉयलेट जो है आपका ये भी ड्राई एरिया है, तो इसका हम जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहले बेसिन जो है आपका दो फीट एरिया में हो गया। उसके बाद जो है आपका इसका साइज जो है टॉयलेट का 33 inch टोटल साइज है। और ये जो देख रहे हो आप, ये एक्स्ट्रा पाली तीन इंच का दिया हुआ है, और क्यों दिया हुआ है कंसील का video देखेंगे आप पता चलेगा। ओके, तो ये 33 inch आपका टोटल एरिया है टॉयलेट का। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, टॉयलेट का जो है मेरा पूरा 50 परसेंट मेजरमेंट हुआ है, जो साढ़े सोलह इंच आपका हो जाता है। ओके, तो साढ़े सोलह इंच से मेरा कॉमोड पूरा परफेक्ट फिटिंग हो गया। यहाँ से जो है मेरा साढ़े सोलह इंच सेंटर में कॉमोड आ गया है। अब यहाँ से क्या करना है, एक फीट सेंटर, सेंटर से कॉमोड का एक फीट में आपको अगर साइड में नल चाहिए तो एक फीट में आप रखिए। जैसे कि मेट्रोपोल आप देख लीजिए कितना अंदर चले गया, टाइल्स थोड़ा सा ज़्यादा यह हो गया। यहाँ पर मेरा मेट्रो फ्लास लगने वाला था, लेकिन यहाँ पर मेट्रोपोल नहीं लिए है क्लाइंट, साइट में ही चाहिए सभी चीज़, तो मैं साइट में ही रखा हूँ यहाँ। ओके, तो यहाँ पर आप देख लीजिए लुकिंग काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और एक दो चीज़ आपको जानकारी दूंगा, जैसे कि ये जो है आपका पिचकारी का पॉइंट हो गया, मतलब जिसे जेट स्प्रे बोलते हैं, कंसील जेट
स्प्रे बोल सकते हो आप। तो यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देख लीजिए, जैसे कि मेरा जो है हेल्थ फोसेट वो मैं नीचे से दिया हूँ। नीचे से क्यों दिया हूँ, मैं यहाँ ऊपर भी ले सकता था, मतलब ऊपर वाला एंगल हुक में मैं ये हेल्थ फोसेट ले सकता था इसमें, लेकिन यहाँ क्यों दिया हूँ, क्योंकि मेरा जो एंगल, ये जो है आपका एंगल कोक मेरा पिचकारी के लिए हमेशा यूज होएगा। जब भी आप टॉयलेट यूज करेंगे ये यूज होएगा। लेकिन हेल्थ फोसेट में एंगल कोक यूज करने का कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप जब भी नीचे रख दीजिएगा, आप बैठेंगे एक नीचे ज़्यादा जाएंगे तो वो आपको पोजीशन सही नहीं होगा। तो इसकी वजह से क्या किया, मैं ऊपर जो है पिचकारी का पॉइंट दे दिया और नीचे हेल्थ फोसेट का दे दिया हूँ कनेक्शन। आप आप लोगों को और एक चीज़ दिखाता हूँ, देख लीजिए। जैसे कि फर्नीचर में मैं हेल्थ फोसेट का स्टैंड लगाया हूँ और हेल्थ फोसेट का पाइप बड़ा होने का वजह से डेढ़ मीटर का था, तो मैं यहाँ पर कुछ राउंडिंग कर दिया, क्योंकि ज़मीन में ये पाइप लगा रहना नहीं चाहिए, ये चीज़ का ध्यान दीजिएगा। ओके, बाकी ये जो मेरा मेट्रोपोल है वो अट्ठाईस इंच में है और सभी चीज़ जो है सात सात इंच डिस्टेंट है।
आप लोगों को ड्राई एरिया में और एक जानकारी देना है, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए कॉमोड के साइड में ठीक मिडिल में नानी ट्रैप दिया हूँ, मतलब कोने में देना चाहिए एक्चुअली में, सही ना, कोने में नहीं दिया। क्यों नहीं दिया, सिंपल से आप दो लोगों को बोल दे रहा हूँ, इसलिए नहीं दिया, कभी भी आपका चौकअप होएगा तो क्या है, उधर से आप क्लीन नहीं कर सकते हो, इसी के वजह से कोने में दिया नहीं हूँ। बस इतना जानकारी काफ़ी है इसके लिए। अब आते हैं बाथरूम एरिया में, जो नहाने का एरिया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो शावर लगा हुआ है कम्प्लीटली, और thermostat diverter के साथ telephone shower और स्पाउट। यहाँ पर आप लोगों को दिखाते हैं नीचे जो डाउन स्लैब, मतलब हल्का सा आधा इंच नीचे जैसा कि नहाने के लिए लिया हुआ है। और ये जो नानी ट्रैप देख रहे हो आप काफ़ी दूर, ये आप कंसील वायरिंग देखेंगे तो पता चलेगा क्यों इतना दूर है। बाकी ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर देख लीजिए, डायमीटर का जो मेरा हाइट है, जो नीचे का है थर्मोस्टेट, ये मेरा 40 inch हाइट में है। बाकी ऊपर का जो है आपका हैंडल वो कितना हाइट में आता है वो देखने का मेरा ज़रूरत नहीं है, मतलब ऊपर का जो आपका ऑपरेटर। बाकी स्पाउट जो है मेरा 28 inch में है। बाकी यहाँ देख लीजिए telephone shower लगा हुआ है कम्प्लीटली, और उसका पाइप भी नीचे से आपको देखना पड़ेगा, नीचे से लगा नहीं है ज़मीन में। और एक चीज़ यहाँ पर आप लोगों को जानकारी देना ज़रूरी है, जैसे कि देख लीजिए यहाँ पर ये चीज़ जो है आपको हमेशा स्ट्रेट अपर पार्ट कभी भी टाइल्स लगाने से पहले जाम करिएगा, नहीं तो ये स्ट्रेट आपको लाइनिंग अच्छा नहीं दिखेगा, आड़ा टेढ़ा हो सकता है, जैसे कि यहाँ स्ट्रेट दिख रहा है। और ये जो है अप्रोक्स है, कभी भी अप्रोक्स अगर बाथरूम में करवाते हो तो नल पहले मत लगाइएगा, नल रख दीजिएगा, अप्रोक्स करने के बाद नल लगाइएगा। और आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ बता देता हूँ, इस सब जो पानी चालू हो रहा है अभी प्रेशर पंप नहीं है, फिर भी इतना पानी आ रहा है, टॉप फ्लोर है ये। बाकी अगर video अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा एक आप लोगों की तरफ से, और आप लोगों का दिल करता है तो subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। फिर मिलने की कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।